उपमंडल निर्मट के अंतरगत बागिपुल जाओं माल्क पर सड़क पर चल रही एक कार पर बीती रात पहाडी पर से पत्थर के अचानक गिर जाने से तीन व्यक्ति घायल हो गए जबकि एक व्यक्ति की मौत हो गई है DSP रविंदर सिंग नेगी ने जानकारी देते हुए बताया की सोलन जिला के चार श्रधालू तष जुलाई को श्रीखंड याद्रा पर निकले थे और वीरवार को दर्शिंगर वापिस लोट आये थे वीर्वा रात को श्रीखंड यात्रा से वापिस लोट रहे श्रधालों की कार जिसमें चार वक्ती सवार थे जाओ की ओर से बागिपुल होकर निर्मन्ट आ रही थी जैसे ही कार जाओ से कुछ नीचे पहुंची तो भारी बारिश की कारण अजानक भारी से वुश खलन चुरू हुआ और कार पर बड़े पत्थब गिनने शुरू हो गए जिससे की कार में सवाव चार वक्ती घायल हो गए तब ही वहाँ से गुज़र रही लोगों ने घटना की सूशना निर्मन्ट पुलिस और एकसो आर्ट अपात कालिज एम्बोलन सेवा को दी चारो घायलों को जब सिविल अस्पताल निर्मन पहुंचाए गया तो वहाँ ए घायल को मृत गोशित कर दिया पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है बियासपी रवेंदर सिंग नेगी ने बताया कि यहाँ घटना भू से कलन के कारण हुई है और चालक की कोई गलती नहीं है जबकि शेफ को निर्मन सिविल अस्पताल में रखा गया है जहां आज उसका पोस्ट मार्टम करवा कर परिज जानों को सौंप दिया जाएगा